आपके तरक्की के बीच में आप खुदी हो इसके बारे में मैं आपसे कुछ बात करने वाला हूँ आज हूँ आई हमारी चैनल में आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक क्रेकर में मनोविकार सेख्षरोग सम्मोन तथा वेसंवित अग्यों महाराष्ण में आकोल नाकपूर पने मुंबई यहां प्रैक्टिस करते हॉस्पिटल से अभी मैं आपको एक एक्जरसाइस दूंगा वैसी एक्जरसाइस है कि आप एक वीडियो देख रहे हो आप तो आप एक कागज़ पेन लेलो और कागज़ पेन लेके आप उसमें लिखो कि आप क्या-क्या क कर नहीं सकते एक्जाम्पल के तरुब में बोल सकता हूं मेरे लिए सुझेओ कि मैं डांस नहीं कर सकता मैं तैर नहीं सकता मैं स्ट्रेट कम्यूनिकेशन नहीं कर सकता सिधी बात नहीं कर सकता लोगों से अच्छा बिंग नाइस रहता हूं मैं मैं लोगों से मिक्स जल्दी नहीं होता मेरा कम्यूनिकेशन जो है तो मैं अच्छा नहीं करता ऐसी कुछ बातें आप लिख सकते कि आप क्या नहीं कर सकते तो मैं आपको कुछ समय देता हूँ आप लिखो अभी ये वीडियो देखने के समय तो आर उखराओं में आप से क्योंकि वो exercise आप करेंगे तो फायदा होंगा ये वीडियो होगा ये वीडियो आप stop करके ये पूरा लिख सकते हो और फिर आप वीडियो चलू कर सकते हो तब ये लिखा आपने पूरा फिर चलू करो वीडियो फिर देखो कि जो आपने सब लिखा कि मैं क्या नहीं कर सकता अब देखो कि आपको ये करने के लिए क्या रुखा रहा है What is stopping you? ऐसी क्या-क्या बाते हैं कि जो आपको ये चीजे करने में रोक रही है हो सकता है कि तैरना आता नहीं तो swimming tank नहीं होगा या आपको गाना गाना नहीं आता है तो कोई गायन का class नहीं होगा पता नहीं जो भी होगा हो तो देखो कि आपको क्या-क्या चीज वो करने में रुखा रही है तो वो लिखो उसके सामने वीडियो रोक क्या आप ये लिखो मैं तो नहीं रोक सूँगा कि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और फिर देखना है next क्या आपको कौन रुखा रहा है ये करने के लिए क्या आपके माबाब रुखा रहे हैं क्या आपके भाई भेन उसमें से कोई रुखा रहा है क्या पती पत्न है कोई रुखा रहा है कौन रुखा रहा है परिसित रुखा रही है क्या कोण रुखा रहा है करने के लिए आप कोई मालूम बढ़ेगा कि इसमें ज्यादातर रुकाने वाला responsible person आप खुदी हो आप कोई करना नहीं है और फिर आप बाहर बोलते रहे तो कि यह है वो है ऐसा है वैसा है उम्मिया बाहर उटते रहे ती है यह सब नहीं आने के बीच में आप खुद हो अभी आप यह लिखो इसके बाद में कि What if I could? What if I could? को यदि मैं अच्छा गाना लगा सकता हूं तो फिर कैसे लेंगी life? यदि मैं अच्छा तैर सकता हूं तो life कैसी रहेंगी? वो लिखो यदि मैं अच्छा कम्यूनिकेट करना सिखूंगा तो फिर लाइफ कैसे रहेंगे या मैं लोगों मैं मिक्स करना मुझे मैं सिखूंगा तो फिर लाइफ कैसे रहेंगे या मेरी भाशा में मेरा प्रभुत वरेंगा कम्यूनिक अच्छा रहेंगा तो फिर लाइफ कैसे रहेंगी तो बोलिको देखो लाइफ में कितनी मज़ा आ जाएगी मगर लाइफ में तरक्की करने के लिए सबसे बड़ा जो बीच में आ रहा है वो आप ही खुद है सबसे बड़ी बाद़ा है जो आ रही वो आप खुद है आप ही खुद को रोख रहे आप ने अपने आपको जेल में बंदक बना के रखा हुआ है मैं यह नहीं कर सकता वो नहीं कर सकता आपने क्या हुआ उसके लिए आप इनि इसको present हो जाओंगे कि ये मैं हूँ सबसे बड़ा obstacle सबसे बड़ा barrier मेरे तरकी के मैं हुद हूँ और आप अपने आप को वहाँ से निकाल देंगे तो फिर आपके लिए सबी संभव है देखो लाइब जीने में कितना मज़ा आगा बहुत मज़े से आप लाइब जी सकोगे तो आज तय कर लो कि जो भी मुझे लाइब बहुत छोटी है बहुत कम साल है वैसे जीने के लिए और उसमें हमको बहुत मज़े में जीनेगा है ऐसा नहीं होना जीए कि 60 साल की उमर के बाद में 70 साल की उमर के पाने पीछे देखते हुए ऐसा लगेंगा आपको अरे मैं ये कर सकता था वो कर सकता था वो कर सकता था तो ऐसा मौका ने आना चीह आज ही दिरने लिलो जो आप चाहते वो करना चालो करो प्लान करो और गनाईस करो और देखिये लाइफ में कितना मज़ा आएगा तो ये वीडियो आपके सब लोगों को फैला दो शेयर करो ताकि हरे को हम उनको शक्तिशाली जीवन देने के लिए मौका देंगे उनको समझ मैंगा कि हम क्या लाइफ में कर सकते क्या नहीं कर सकते और लाइफ जैने में उनको मज़ा आजाएगा ये सब्सक्राइब करो लाइक करो शेयर करो और बेल आइक होना आता है उसके उपर क्लिक करो ताकि नोटिफिकेशन हमारी वीडियो के आपको सबसे पहली बार आजाएगी और लाइब पर लाइब झाल वाच वर्ट पर वाचिए जाना आता है